हेलो दोस्तों, I hope सभी लोग अच्छे होंगे। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि रोटी को किस तरीके से बनाएं और क्या-क्या स्टेप है। तो देखिए नीचे अगर आप इस तरीके से कपड़े को बिछा के और थाली को इस तरीके से, तरीके से रखेंगे तो आपको रोटी सा-, आटा गूंथने में आसानी होगी। तो आ, तीन लोगों के लिए अगर आपको रोटी बनानी हो तो आपको, आपके पास हर कोई देखती हूँ मेजरमेंट कप आपके पास होता है, तो तीन कप आटे ले लीजिए। पूरे तीन कप भी नहीं होने चाहिए, मतलब तीसरा कप थोड़ा सा खाली ही होना चाहिए। तो तीन लोगों के लिए रोटी बहुत ही आसानी से बन जाएगी और ना ही बचेगी और ना ही मतलब जो भी एक दो खाता होगा, भले ही एक दो रोटी बच जाए, बाकी रोटियां एकदम सेम बराबर की बनेंगी। तो एक कप पानी लेना है, थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से हमें गूंथना है ताकि हमारे आटे एकदम सॉफ्ट बने, मुलायम और अच्छे सी रोटियां हमारी बने फूली फूली सी। तो आटे को, आटे में हमें पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करना है, उसके बाद ही हमें आटे को इस तरीके से गूंथना है। तो देखिए मैंने पानी तो पूरा ऐड कर दिया, उसके बाद मैंने ये आटे इस तरीके से लगाना शुरू कर दिया है। तो आप अपने हाथों से अच्छे से इसे मसलना है, तो पानी हमें थोड़ा ही थोड़ा ऐड करना है। जब हमारे आटे पूरे अच्छे से मतलब गोले टाइप बन जाएं तो उसके बाद हम त-, ऐसा मैं सान के तरीका बता रही हूँ कि आपकी पूरी थाली देखिए एकदम चिकनी हो जाती है। तो आप इस तरीके से अगर थोड़े-थोड़े पानी ऐड करके आटे को गूँथेंगे और नीचे थोड़ा सा साइड में पानी ऐसे पानी पूरा डाल के हल्का सा और हाथों से इस तरीके से मसलना है, तो ये आटे बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और हमारी थाली और हमारे हाथ दोनों एकदम क्लीन हो जाते हैं। तो आटे भी हमारे गुथ जाते हैं और थाली भी हमारी साफ़ हो जाती है और ये है हाथ भी हमारा क्लीन रहता है। तो आपको कहीं से भी नहीं दिख रहा होगा कि मेरे हाथों में आटे चिपके हुए हैं। तो देखिए आटे अच्छे से सॉफ्ट और अच्छे मुलायम से गुथ गए हैं। तो ये आटे, ये आटे जब गुथ जाएं तो इसे एक साइड देखिए, थाली भी मैं आपको दिखाई, हाथ भी दिखा रही हूँ कितने सॉफ्ट और मुलायम हो गए। तो आटे हमें एक साइड रखना है, तो उसी कप से हमें आधे कप मतलब रो-, आटे रोटी में लोइयों में लगाने के लिए आटा हमें ले लेना है। तो ये मैंने उतना ही लिया। उसके बाद मैंने लोइयों को छोटे-छोटे एक-एक सिलाई मतलब एक साइज़ की लोइयां सारी कट कर ली। उसके बाद मैंने इस तरीके से लोइयां बनाना तो हर किसी को आता है, बट रोटी बनाना भी बहुत लोग जानते हैं। रोटी बेलते वक्त इस तरीके से आराम से हल्का हल्का अगर करेंगे तो ये रोटियां पूरा अच्छी तरीके से घूम जाती हैं। तो अगर रोटियां आपको ब-, आपकी बन जाती हैं, बहुत सारे लोग हैं कि रोटियां बना लेते हैं लेकिन फुलाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो ये रोटियां आप ध्यान, ध्यान से देखिए कि ये रोटियां जब एक साइड की हल्का सा जब होने लगती है ना तो थोड़ा थोड़ा सा ऐसे लगता है कि फुली फुला सा हो, होने लगता है थोड़ा थोड़ा साइड साइड से। तो इसे हमें जब साइड से दिखने लगे तो इसे हमें ऐसे पलट देना है। तो देखिए ये जब पलटने के बाद इसका मतलब चेंजिंग थोड़ा सा आ जाता है, तो साइड से हमें उंगली से, मैं हाथों से ही करके आपको बता रही हूँ, मैंने ना ही चिमटा और ना ही किसी चीज़ का उपयोग किया। अब आप चाहें तो चिमटा या फिर मैं बाद में आपको बताऊँगी अभी आगे तो देखिए हाथों से इस तरीके से करके जब हमारी रोटियां अच्छे से हो जाएं एक साइड की, तो इसे हमें हाथों से ही, पहली रोटियां हमें हम फुलाने के लिए कोई चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। तो ठंडी में तो हमें ठंड के मौसम में फुलाने के लिए आसानी होती है क्योंकि हाथ भी हमारे सिक जाते हैं थोड़े से। और देखिए ये रोटियां अच्छे से फुल के अच्छे से बन गई। तो दूसरी लोइयां भी मैंने इसी तरीके से बनाई थी और इसे भी अच्छे से आराम से ऐसे बेलना है। तो आप अगर ज़्यादा परथन नहीं लगाना चाहते हैं तो इस स्टेप में आप बेल सकते हैं हल्का हल्का बेलन चला के। तो मैंने बेलन को एक साइड रख दिया, अब इसको भी मैंने उसी तरह उसी तरीके से मुझे सेकना है। तो मैंने मैं दो तीन रोटी आपको इस तरीके से सेक के बताती हूँ और दूसरा भी तरीका मैं आपको बताऊंगी कि रोटी फुलाने का क्या तरीका होता है। तो देखिए ये एक साइड की रोटियां जब इस तरीके से हो जाती हैं ना, तो ये रोटियां दूसरी वाली रख के हम इस तरीके से फुला लेते हैं। तो आराम से थोड़े थोड़े हाथों को इस तरीके से रख के हमें फुलाना है। तो देखिए हमारी रोटी दोनों एक साइड से अच्छे से दोनों साइड की हो गई हैं। तो ये रोटियां पहला फुलाने का तरीका है। तो मैंने दो तीन आप लोगों के साथ शेयर किया। इस तरीके से अगर मेरा तरीका अपनाएंगे तो आपकी रोटियां बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम बनेंगी और हर किसी को पसंद आएंगी। तो देखिए ये साइड से पूरा अच्छे से देख लेते हैं। उसके बाद एक साइड का जब अच्छे से थोड़ा थोड़ा सा दिखने लगे पका हुआ, तो हमें अच्छे से घुमा घुमा के सेक लेना है। तो अगर आपके पास इस तरीके से दबाने के लिए हाथों में अगर जल जलने का डर हो तो आप बेलन के ये जो पकड़ने वाला है इसकी साइड से इस तरीके से करके आप उसे दबा के अच्छे से पका सकते हैं। तो देखिए रोटियां अच्छे से पक जाती हैं। उसके बाद हम वही रोटी जो हम रखे हुए हैं उसी को इस पर रख के हम उसको फुला लेंगे। पहली रोटी फुलाना हमें थोड़ा मुश्किल होता है, बाकी रोटियों से हम फुला लेते हैं इस तरीके से। आप चाहे तो सूती कपड़े अगर आपके पास हैं उससे भी फुला सकते हैं। तो ये वाली रोटी मैं आपको गैस पे सेक के दिखाऊंगी कि गैस पे किस तरीके से लोग रोटियां फुलाते हैं। तो इस तरीके से घुमा दे बिना चिमटा और बिना के बन के अच्छी सी रेडी हो जाती हैं। तो ये बनाने का बहुत ही आसान और सिंपल तरीका है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया करे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर किया करिएगा। तो मैं पूरी रोटियां जब बना ली तो मैं आप लोगों की दिखाती हूँ। मैंने तीन तरीका उस तरीके का बताया और तीन तरीका इस तरीके का। तो मेरी सारी रोटियां बन के रेडी हो गई हैं। तो तीन लोगों के लिए मुझे बनाना था तो मैंने ये सारी रोटियां बना ली हैं। तो I hope तीन कप से मतलब ढाई कप अगर आप आटा लिए तो तीन लोगों के लिए एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास रोटियां बनेंगी और बचेंगी भी नहीं। दोस्तों यकीन मानिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर किया करिए। आगे की हर वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तब तक के लिए bye bye, take care, Radhe Radhe. खाइए और इन्जॉय करिए।